हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे Nimbu Ka Achaar, जो कि बनाने में एकदम इजी और सिंपल है, लेकिन खाने में एकदम चटपटा और टेस्टी अचार है ये, वो भी बिना कोई ऑयल यूज़ किए। हाँ, सही सुना आपने, एकदम ज़ीरो ऑयल में बनाएँगे हम ये। और हाँ, आप इसे लंबे समय तक स्टोर कर सकते हो, यानी कि इसे आप दो से तीन साल तक या उससे भी ज़्यादा के लिए रख सकते हो। Nimbu Ka Achaar बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पतले छिलके वाले 500 ग्राम नींबू लिए हुए हैं। उसको अच्छे से धो के कपड़े से पोंछ देंगे, पानी ना रहे इस तरह से। इसके लिए अभी हम मसाले रेडी कर लेते हैं। ऑलमोस्ट सभी मसाले हमें हमारे किचन में से ही मिल जाएँगे। अभी हम तीन टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर लेंगे। बाद में दो टेबलस्पून गरम मसाला ऐड कर देंगे। अभी यहाँ पे मैं ढाई टेबलस्पून काला नमक यानी कि संचर होता है वो ऐड कर रही हूँ। और इसमें अभी हम एक टेबलस्पून सेंधा नमक ऐड कर देंगे। बाद में इसमें यहाँ पे एक टीस्पून हींग पाउडर ऐड कर देंगे। अब ये सभी मसाले को हम चम्मच की मदद से अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप देख रहे हो कि सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। जो नींबू हमने लिए हुए हैं, मेक श्योर कि वो एकदम अच्छे से ड्राई हुए हो। अभी हम ऊपर से नींबू को इस तरह से कट कर लेंगे, जैसे हम भरवा बैंगन बनाते टाइम चार पार्ट में कट करते हैं, उसी तरह से हाफ में कट कर देंगे। हम यहाँ पे एक कांच का जार लेंगे और ध्यान रहे कि उसका ढक्कन जो है वो प्लास्टिक का एयर टाइट हो। अभी हम मसाला भर के जो नींबू है वो जार में रखते जाएँगे। और हाँ, आपको इसे रोज़ दिन में एक से दो बार हिलाना है, यानी हमारा अचार है वो फटाफट रेडी हो जाए। अभी हम इस जार को अच्छे से बंद कर देंगे और तकरीबन पंद्रह से बीस दिनों तक रहने देंगे और इसके बाद आप इसे खाने में ले सकते हो। हमारा नींबू का एकदम चटपटा और टेस्टी अचार रेडी हो चुका है। आप थोड़े दिन के बाद इसे पराठे, रोटी, सब्ज़ी या राइस के साथ एंजॉय कर सकते हो।